Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi. तो बहुत दिनों से स्टूडेंट्स की डिमांड थी कि उनके एग्जाम्स पास में आ रहे हैं, जैसे बिहार का एग्जाम हो, वेस्ट बंगाल का हो, उड़ीसा का हो, बहुत सारे एग्जाम्स पास में आ रहे थे। तो आप चाह रहे थे ऐसा कोई Current Affairs का Lecture आ जाए कि अब हम एग्जाम देने वाले हैं, चाहे वो एसएससी का एग्जाम हो, किसी भी स्टेट सर्विसेज का हो, चाहे वो यूपीएससी का एग्जाम हो। इस टाइम पर अगर एक पूरा कंपाइल Current Affairs मिल जाए तो एग्जाम के लिए आपके लिए बहुत बेनिफिट होगा। तो उसी को देखते हुए याद रखिएगा, मैं एक कंपाइलेशन लेके लेके आ गया हूँ Current Affairs का, that is January 2023 से लेके September 2023 तक जितनी भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो एक सिंगल Lecture में मैं आपके सामने लेके आऊँ, that is last nine month current affairs एक सिंगल Lecture में। ओके, इस Lecture को एंड तक जरूर देखना। याद रखिए एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है, टाइम कम बचा है तो इस Lecture को अगर आप देख के चले जाओगे कोई भी ऐसा एग्जाम नहीं होगा जो आप क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर पाओ इस Lecture को देखने के बाद। तो Lecture को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि याद रखिएगा एक क्वेश्चन हो सकता है एंड से क्यों ना आ जाए, इसलिए इसको मैंने हर सेगमेंट पे डिवाइड कर रखा है। Sports segment, national affairs, international affairs, सारे सेगमेंट सेगमेंट अलग बने हुए हैं। तो Lecture को आपको एंड तक जरूर देखना। अगर आपको Current Affairs का टाइम कम बचा और ये Lecture एंड तक अगर आपने देखा तो एग्जाम आपका जरूर क्लियर हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या-क्या चीज़ें आपको पढ़ के जानी है। सबसे पहले ये नाइन मंथ की Current Affairs में जो स्टैटिक Current Affairs है उसको मैं पहले डिस्कस कर लेता हूँ। जो स्टैटिक पार्ट है जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन डन है, पहला ही टॉपिक जो मैंने लिखा है। अभी रिसेंटली याद रखिएगा इंडिया में वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स का अगर हम बात करें तो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स के हमको टैग देता है। उसके अकॉर्डिंग इंडिया में 40 वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स थी, बट रिसेंटली दो नई वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हो गई हैं। अब इंडिया में टोटल 42 वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं। तो कौन सी अभी रिसेंट ऐड हुई है? तो फोर्टी फर्स्ट वर्ल्ड हेरिटेज साइट जो ऐड हुई है वो वेस्ट बंगाल से है, जिसका नाम है शांति निकेतन, आपने नाम भी सुना होगा। और जो फोर्टी सेकेंड वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, याद रखिएगा जो अभी ऐड हुई है 2023 में, उसका नाम है होयसला टेम्पल। याद रखिएगा होयसला टेम्पल की अगर बात करें तो ये कर्नाटका में लोकेटेड है। ओके, तो दोनों अभी नई वर्ल्ड हेरिटेज साइट ऐड हुई है, ये आपको याद रखना है। एग्जाम पर्सपेक्टिव सबसे सीधे पूछ सकते हैं कि रिसेंटली कौन सी यूनेस्को की साइट ऐड हुई है। ओके, जब मैं शांति निकेतन की बात करता हूं तो ये यूनिवर्सिटी जरूर आपके दिमाग में आती होगी, that is Vishwa Bharati university. Okay, Vishwa Bharati university जो है वो वर्ल्ड की पहली फर्स्ट लिविंग हेरिटेज यूनिवर्सिटी का इसको टैग मिला है। आप सोचेंगे ये टैग देता कौन है? That is first living heritage university, इसका टैग इसको यूनेस्को देता है। ओके, तो याद रखना ये क्वेश्चन भी आपसे पूछ सकते हैं, क्योंकि जो विश्व भारती यूनिवर्सिटी की मैं बात कर रहा हूं, याद रखिएगा ये शांति निकेतन में वेस्ट बंगाल में ही लोकेटेड है। ओके, और इस यूनिवर्सिटी का जो वाइस चांसलर होते हैं वो याद, सॉरी जो चांसलर होते हैं वो आपको याद रखना है प्राइम मिनिस्टर होते हैं। तो ये भी याद रखिए इस यूनिवर्सिटी के चांसलर प्राइम मिनिस्टर है। और 1921 में इसको रविन्द्रनाथ टैगोर ने फाउंड किया था। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं, ये आपको याद रखना है, क्योंकि शांति निकेतन का नाम याद आया है तो इसलिए मैंने विश्व भारती यूनिवर्सिटी का भी नाम आपके सामने क्लियर कर दिया, क्योंकि ये भी पिछले नाइन मंथ में न्यूज़ में रही है। ओके, तो पहली तो ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। आगे बढ़ते हैं और कौन सी Current Affairs के लिए इंपॉर्टेंट है। अभी आप देख रहे हैं हम नई पार्लियामेंट की ओर मूव कर चुके हैं, ओल्ड पार्लियामेंट को, ओल्ड पार्लियामेंट को अब छोड़ चुके हैं।
तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि अभी रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर ने ओल्ड पार्लियामेंट जो बिल्डिंग है उसका नया नाम क्या रखा है, उसका नया नाम रखा है संविधान सदन। याद रखिएगा, हो सकता है आपसे क्वेश्चन पूछ जाए कि ओल्ड पार्लियामेंट का नया नाम क्या रखा गया है, तो संविधान सदन, ये आपको याद रखना है, ठीक है। और इस आपको पता होगा ये ओल्ड पार्लियामेंट को बनाया किसने था, इसको 1927 में याद रखिए इनॉग्रेट किया गया था। इसको बनाने वाले थे लुटेंस और बेकर, याद रखिए लुटेंस और बेकर ने मिलकर इस ओल्ड पार्लियामेंट को बनाया था। अब तो नई पार्लियामेंट बन गई है जिसको आर्किटेक्ट बिमल पटेल ने किया है। बट याद रखिए ओल्ड पार्लियामेंट का आपको याद रखना है, इसको इनॉग्रेट मैंने बताया 1927 में, उस टाइम पे वॉइसरॉय हुआ करते थे लॉर्ड इरविन, उन्होंने किया था, ठीक है। अब नई पार्लियामेंट बन गई, अब आप सोचेंगे सर नई पार्लियामेंट ओल्ड पार्लियामेंट में क्या डिफरेंस है, इसके बारे में डिटेल्स, तो इसका डिटेल लेक्चर मैं ऑलरेडी बना चुका हूं, याद रखिएगा। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देता हूं, जाकर आप लेक्चर देख लेना अगर आपको और डिटेल पढ़नी हो तो। बट अभी करंट के हिसाब से संविधान सदन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, जहां मैंने पूरा नई पार्लियामेंट के बारे में डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, ठीक है। और नई पार्लियामेंट बनाया किसने, आर्किटेक्ट कौन है, तो उसका नाम याद रखना है, that is Bimal Patel. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आते हैं। नेक्स्ट अभी रिसेंटली आपको पता होगा वुमेन रिजर्वेशन बिल जो लोकसभा में है, राज्यसभा से भी पास हो गया है, लोकसभा से भी पास हो गया है, और नाउ अब प्रेसिडेंट साइन कर देंगे और ये बन जाएगा हमारा एक्ट। और वुमेन रिजर्वेशन बिल में दो पॉइंट आपको याद रखना है। पहली बात, इसमें 33% रिजर्वेशन दिया जा रहा है वुमेन्स को, आ, किस हाउस में, याद रखिएगा, दैट इज लोकसभा और विधानसभा, that is state legislative assembly और लोकसभा में 33% आपको याद रखना है क्या रहेगा, रिजर्वेशन रहेगा, ठीक है, किनका, वुमेन्स का। अब क्वेश्चन ये है, इसमें दो चीज से कंफ्यूज मत होना, ये जो बिल नंबर है, अमेंडमेंट नंबर बिल नंबर है, वो 128 अमेंडमेंट बिल है, ठीक है। बट ये जब पास हो जाएगा तो आपको याद रखना 106 अमेंडमेंट एक्ट होगा, तो कंफ्यूज मत होना, कुछ लोग 128 और 106 पे कंफ्यूज हो रहे हैं। बिल नंबर 128 है, बट आगे पास हो जाएगा तो ये ऑफकोर्स पास हो ही गया है, लोकसभा राज्यसभा से पास हो चुका है, तो याद रखिए 106 अमेंडमेंट एक्ट कहलाएगा। तो ये भी आपको याद रखना है, एक हिस्टोरिक डिसीजन लिया गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है यशभूमि, यशोभूमि। अभी यशो याद रखिएगा, दैट इज यशोभूमि, ये न्यूज में ये क्या है, प्राइम मिनिस्टर रिसेंटली यशोभूमि का इनॉग्रेशन किया। ये है क्या, ये है Indian International Convention and Expo Centre जो दिल्ली में लोकेटेड है, इसके फेज 1 का इनॉग्रेशन हुआ है और उसका नाम रखा गया है यशोभूमि। याद रखिए यहाँ पर मीटिंग, कॉन्फ्रेंस, ये सब यहाँ पर हो सकता है। कभी आप दिल्ली जाएं तो ज़रूर विजिट करिएगा, this is a very important. Okay, तो पूछ सकते हैं आपसे यशोभूमि अभी न्यूज़ में ये है क्या, तो आपको बताना चाहिए कि ये है क्या। ओके, नेक्स्ट जो न्यूज़ में है, इंडिया को पहला एयरबस जिसका नाम है सी टू नाइन्टी फाइव एयरक्राफ्ट मिल गया है। तो पूछ सकते हैं इंडिया को पहली एयरबस का नाम क्या है, तो सी टू नाइन्टी फाइव, ये आपको याद रखना है, ठीक है। दूसरी बात, ये किसकी पार्टनरशिप से मिला है? तो याद रखिएगा इसमें यूरोपियन एविएशन लीडर एयरबस जो है उसके साथ पार्टनरशिप की हमारी टाटा ग्रुप ने, दोनों मिलकर कोलैबोरेट किया है और हमको ये पहला एयरबस याद रखिएगा सी टू नाइन्टी फाइव एयरक्राफ्ट मिल गया है। तो ये भी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, पूछ सकते हैं आपसे, ठीक है। नेक्स्ट है, प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने अभी इनॉग्रेट किया है glo-, global symposium on farmer rights, कहां पर? न्यू दिल्ली में। आप कहेंगे सिंपोजियम क्या होता है? सिंपोजियम मतलब होता है मीटिंग, एक तरीके से कॉन्फ्रेंस कह सकते हो। तो global symposium on farmer right पूछ सकते हैं, किसने इनॉग्रेट किया है? तो आंसर है प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू। कहां इनॉग्रेट किया? तो करेक्ट आंसर है that is a New Delhi. Okay, next जो मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज में रहा पिछले नाइन मंथ में वो था जी ट्वेंटी का समिट, जो ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में आप सबको पता है इंडिया में हुआ। ओके, और वेन्यू क्या था? वेन्यू भी सबको पता होगा दिल्ली में प्रगति मैदान में, याद रखिएगा बड़ा इंपॉर्टेंट भारत मंडपम था, जिसको इंग्लिश में कहते हैं इंटरनेशनल एग्जीबिशन कन्वेंशन सेंटर, जिसका नाम भारत मंडपम रखा गया है ना। नाइन से टेन सितंबर तक ये मीटिंग चली और ये एटीन्थ एडिशन की मीटिंग थी। अब अगली मीटिंग ट्वेंटी ट्वेंटी फोर की नाइनटीन्थ एडिशन ब्राजील में होगी, ये भी आपको रखना है, नाइनटीन एडिशन की मीटिंग ब्राजील में होगी। अब आप सोचेंगे सर जी ट्वेंटी के बारे में और डिटेल्स, तो मैंने एक लेक्चर जी ट्वेंटी समिट पर ऑलरेडी बना रखा है डिटेल में, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, वहां पर जाकर आप देख सकते हो जी ट्वेंटी के बारे में और डिटेल्स। ओके, तो अब, अब लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स जो मैं आपको यहाँ बताना चाह रहा हूँ इस लेक्चर, वो आपको याद रखना है, बाकी अदर डिटेल्स आप वहाँ पर देख सकते हो। पहली बात, जी ट्वेंटी अब जी ट्वेंटी वन कहलाने लगा है, ऐसा आप कह सकते हो। अभी ऑफिशियल तो ऐसी अनाउंसमेंट नहीं हुई है कि अब इसको जी ट्वेंटी वन कहा जाएगा, बट इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि अब इसमें एक मेंबर और ऐड हो गया है जिसका नाम है अफ्रीकन यूनियन। तो यार अफ्रीकन यूनियन दिल्ली में जो मीटिंग हुई एटीन्थ मीटिंग जी ट्वेंटी की, उसमें याद रखिएगा अफ्रीकन यूनियन को भी ऐड कर दिया गया। अफ्रीकन यूनियन में 55 मेंबर्स हैं, जिसका हेडक्वार्टर याद रखिएगा Addis Ababa, that is Ethiopia इसका हेडक्वार्टर है, और ये रिसेंटली जी ट्वेंटी का मेंबर बन गया है, ठीक है। जी ट्वेंटी की और बात करें तो इस बार जी ट्वेंटी समिट में दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हुई हैं, वो आपको याद रखना है। एक है India Middle East Europe economic corridor, okay, इस पर एमओयू साइन हो गया है। ये है क्या वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इंडिया मिडिल ईस्ट यूरोप, ये आपको दिख रहा होगा, मैं आपको एक डायग्राम दिखाता हूँ, देख सकते हैं इंडिया से कनेक्टिविटी बनाई जा रही है कहाँ तक, दैट इज यूरोप तक, ठीक है। पाकिस्तान इसमें एक्सक्लूडेड है, ऑफकोर्स एक्सक्लूडेड है। और ये जो बना रहे हैं हम India Middle East Europe economic corridor, एक तरीके से आप कह सकते हो one belt one road initiative जो चाइना का है उसको काउंटर करता है ये इनिशिएटिव। ये है क्या? India, US, Saudi Arabia, European Union, UAE, France, Germany, Italy, इन्होंने मिलकर एमओयू साइन किया है, जहां पर India Middle East Europe economic corridor बनाई जा रही है। ये इकोनॉमिक कॉरिडोर है क्या वो भी मैं आपको बता देता हूं। यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन कॉरिडोर बनाई जाएगी, यहाँ पर रेलवे लाइंस और सी लेन्स के थ्रू ट्रांसपोर्टेशन को बेटर किया जाएगा, जिसमें एशिया, अरेबियन गल्फ और यूरोप जो है वो आपस में कनेक्ट हो सके, ठीक है। तो this is a great initiative और ये जी ट्वेंटी में इसका एमओयू साइन हुआ है, तो it's one of the outcome of G twenty summit, okay, ये आपको याद रखना है।
दूसरा आउटकम अगर मैं जी ट्वेंटी की बात करूं तो वो है that is global biofuel alliance, जो कि साइन हो गया इस जी ट्वेंटी की समिट में, ठीक है। बहुत सारी कंट्रीज ने इसको ज्वाइन किया है, इवन बहुत से इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जो हैं उन्होंने भी इस ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस को ज्वाइन किया है। ये कहाँ साइन हुआ है? जी ट्वेंटी की समिट में। ओके, जी ट्वेंटी समिट में एक और चीज़ बहुत न्यूज़ में रही, मैंने पिछला लेक्चर बनाया था जी ट्वेंटी समिट पे, बहुत लोगों ने क्वेश्चन उठाया सर नटराजा की ये हाइट कितनी है, क्योंकि मैंने लिखा है कि इस जी ट्वेंटी समिट में वर्ल्ड टॉलेस्ट नटराजा की स्टेच्यू जो है वो इंस्टॉल की गई थी, आप देख सकते हैं। अब देखिए मैंने ऑल इंडिया रेडियो, बहुत सी अलग-अलग न्यूज़पेपर में अलग-अलग इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, बट ऑल इंडिया रेडियो जो होता है वो बेस्ट इन्फॉर्मेशन होता है। उसके अकॉर्डिंग 28 फीट की हाइट है, याद रखिएगा, it's world largest tallest statue है नटराजा की, इंपॉर्टेंट है। और जिसमें से 22 फीट की तो उस स्टेच्यू की हाइट है और 6 फीट जो याद रखिए पेडिस्ट्रल है, मतलब नीचे जो रखने वाला है वो पेडिस्ट्रियल है, और ये स्टेच्यू की हाइट 22 फीट, टोटल 28 फीट का ये नटराजा है जो वर्ल्ड का टॉलेस्ट नटराजा स्टैचू इंस्टॉल किया गया है। कहां पर इंस्टॉल किया गया था? भारत मंडपम, जहां पर जी ट्वेंटी समिट हुई थी वहीं पर इसको इंस्टॉल किया गया। तो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। ओके, आगे बढ़ते हैं, जी ट्वेंटी से आगे आते हैं और आरोग्य मैत्री क्यूब की बात करते हैं। ये आरोग्य मैत्री क्यूब क्या है देख सकते हैं, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ड्रोन के थ्रू चीजें प्रोवाइड करने की बात कर रहे हैं, और यही है आरोग्य मैत्री क्यूब। है क्या वो मैं आपको बताता हूँ। इंडिया का वर्ल्ड का, India has build world's first portable disaster hospital बना दिया है। कहने का मतलब जैसे मान लो कोई पर साइक्लोन आ गया या तो फ्लड्स आ गए, तो वहाँ पर आप हॉस्पिटल कैसे पहुँचाओगे, कुछ फर्स्ट एड की चीज़ें कैसे पहुँचाओगे, तो उसके लिए ये बनाया गया है। याद रखिएगा ये आरोग्य मैत्री क्यूब, जहाँ पर सारी फैसिलिटीज़ रहेंगी और ये वहाँ पर पहुँच सकता है जहाँ पर याद रखिए डिजास्टर वगैरह आ रहे हैं वहाँ पर ही पहुँच सकता है, ठीक है। इसको डेवलप किया है याद रखिए प्रोजेक्ट भीष्म के अंदर। भीष्म क्या है? भारत हेल्थ इनिशिएटिव फॉर सहयोग हित एंड मैत्री, तो उसी के इनिशिएटिव के अंदर आरोग्य मैत्री क्यूब जो है वो बिल्डअप किया है। तो आपसे पूछ सकते हैं आरोग्य मैत्री क्यूब है क्या, तो आप समझ सकना। ओके, नेक्स्ट है रिजर्वेशन की मैं बात कर रहा हूँ। क्यों रिजर्वेशन की? वुमेन रिजर्वेशन बिल तो पास हुआ है, बट उसके साथ एक चीज़ और इंपॉर्टेंट है कि यूनियन होम मिनिस्ट्री ने 10% का रिजर्वेशन मेडिकल एजुकेशन में पौंडीचेरी के गवर्नमेंट स्कूल ग्रेजुएट्स को दे दिया है। तो पूछ सकते हैं कि किस यूनियन टेरिटरी के अभी रिसेंटली 10% रिजर्वेशन मिला है, तो गवर्नमेंट याद रखिएगा मेडिकल एजुकेशन के लिए, तो आंसर वुड बी पुदुचेरी, ये आपको याद रखना है। कमेंट बॉक्स में मुझे पुदुचेरी के गवर्नर और पुदुचेरी के सीएम याद है, दोनों का नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। पुदुचेरी के लेफ्टिनेंट गवर्नर का नाम क्या है और पुदुचेरी के सीएम का नाम क्या है, यह आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करेंगे। ओके, आगे बढ़ते हैं, एनसीईआरटी की बात करते हैं। अभी रिसेंटली पूछ सकते हैं किसको डीम्ड यूनिवर्सिटी का टैग मिला है, स्टेटस मिला है, तो वो है NCERT. NCERT has got deemed university status tag, ये आपको याद रखना है। ये क्वेश्चन डायरेक्टली आपसे पूछ सकते हैं। ओके, नेक्स्ट है इंडिया का largest home built nuclear plant, नाम क्या है? इसका नाम है, याद रखिएगा, ककरापर, जो कि गुजरात में लोकेटेड है। और ये इंडिया का largest domestically constructed nuclear facility जो कि 700 megawatt nuclear power plant situate किया गया है यहाँ पर, तो पूछ सकते हैं। और अभी ऑपरेशनल भी हो गया, तो पूछ सकते हैं इंडिया का लार्जेस्ट होम बिल्ट मतलब इंडिजीनियसली न्यूक्लियर पावर प्लांट का नाम आपसे पूछ सकते हैं, कहाँ पर स्टार्ट किया गया है, तो आपको आंसर याद रखना है गुजरात में। ओके, नेक्स्ट आते हैं भार ओएस सॉफ्टवेयर। ये भार ओएस सॉफ्टवेयर क्या है? इंडिया का इंडिजिनस मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम, याद रखिएगा, और इसको बना है आईआईटी मद्रास ने। तो आईआईटी मद्रास ने इंडिया का indigenous mobile operating software develop किया है। ओके, आगे बढ़ते हैं, वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट प्लेटफॉर्म ये बन गया है श्री सिद्धारोड़ा, जो कि स्वामी हुबली स्टेशन में बना हुआ है, दैट इज कर्नाटका में। तो पूछ सकते हैं वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट प्लेटफॉर्म कहां पर है, तो आंसर है कर्नाटका। ओके, नेक्स्ट याद रखिएगा अंजी खाद ब्रिज, ये पूछ सकते हैं अंजी खाद ब्रिज कहां पर है, ये न्यूज में भी चल रहा है। ये इंडिया का पहला केबल स्टेट रेलवे ब्रिज है जो कि अंजी रिवर, जो कि ट्रिब्यूटरी है चेनाब की, वहां पर सिचुएटेड है। किस यूनियन टेरिटरी में? That is Jammu and Kashmir में। तो ये भी आपको याद रखना है। Okay, next right to health, right to health देने वाला पहला स्टेट कौन सा बना है? तो यार राजस्थान जो है वो पहला और ओनली स्टेट है इंडिया में जिसने राइट टू हेल्थ पर लॉ बनाया है, with legislate on right to health. तो आप क्या देखिएगा, हेल्थ का राइट बना दिया गया है। कहने वाला अगर आपकी कोई भी एक्सीडेंट वगैरह होता है तो इमरजेंसी ट्रीटमेंट में आपसे पैसे नहीं दिए जाएंगे, पहले आपका ट्रीटमेंट किया जाएगा। उसी को देखते हुए इसमें और भी प्रोविजंस है, बट बेसिक क्वेश्चन आएगा कि राइट टू हेल्थ बनाने वाला ओनली और फर्स्ट स्टेट कौन सा है, तो करेक्ट आंसर है राजस्थान। ओके, नेक्स्ट है साइक्लोन बिपरजॉय। अभी रिसेंटली साइक्लोन बिपरजॉय आया, बिपरजॉय आया था, किधर आया इंडिया के? तो यार देखिए अरेबियन सी में आया, ठीक है, बे ऑफ बंगाल में नहीं, अरेबियन सी में। बी से बिपरजॉय, बी से बांग्लादेश, इसका नाम जो रखा था वो बांग्लादेश ने रखा था, that is cyclone Biparjoy. Okay, नाम चेंज हो रहे हैं। महाराष्ट्र के सीएम आप सबको पता होगा एकनाथ शिंदे जी हैं, उन्होंने याद रखिए अहमदनगर जो महाराष्ट्र में जगह है उसका नाम चेंज करके कर दिया अहिल्या नगर। तो पूछ सकते हैं आपसे कि अहमदनगर का नया नाम क्या है, तो आंसर है अहिल्या नगर। प्लस उन्होंने दो जगह का और नाम चेंज किया है, एक औरंगाबाद का नाम हो गया है छत्रपति छत्रपति संभाजी नगर, ये हो गया औरंगाबाद का नाम। और याद रखिए ओस्मानाबाद का नाम चेंज हो गया है और हो गया धराशिव। तो दोनों नए नाम चेंज हुए हैं, आपको याद रखना, पूछे आ सकते हैं एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन कि नाम चेंज हुए किसके हुए हैं, तो आपको करेक्ट आंसर बताना होगा। ओके, आगे यूरिया गोल्ड, अभी रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर ने यूरिया गोल्ड का इनॉग्रेशन किया राजस्थान से। यूरिया गोल्ड है क्या? ये याद रखिए यूरिया है जिसमें कोटेशन है सल्फर की। किसकी कोटेशन है? सल्फर की कोटेशन है। और इससे क्या होगा? इससे ऑफकोर्स जो सॉइल में डेफिशिएंसी है सल्फर की वो पूरी हो सकेगी। तो याद रखिए यूरिया गोल्ड आपको याद रखना है। ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, प्राइम मिनिस्टर ने अभी एशिया का largest helicopter manufacturing facility develop की है, ओपन की है। कहां पर? यार कर्नाटका के किस जगह पे? दैट इज तुमाकुरु में। तो पूछ सकते हैं कहां पर largest helicopter manufacturing facility develop की गई, तो आंसर है कर्नाटका के तुमाकुरु पे। डायरेक्ट क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं, that is science and tech, क्योंकि this is also very important. Science and tech के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक देखते हैं। सबसे पहले NISAR mission. What is NISAR mission? That is NASA एन से नासा, आई से इसरो, सिंथेटिक एपर्चर रडार, ये पूरा फुल फॉर्म है। इस मिशन को January 2024 तक प्लानिंग की जा रही है कि लॉन्च किया जाएगा। और ये एक निसार एक अर्थ ऑब्जर्विंग सैटेलाइट है जिसको 2024 में लॉन्च करेंगे। तो पूछ सकते हैं निसार किन दो कंट्री के बीच में है, तो नासा एंड इसरो। ओके, ये इसके आने के चांसेस सबसे ज्यादा है, दैट इज जूस मिशन। पूछ सकते हैं किसके किसने लॉन्च किया है, इसको नासा ने भी लॉन्च नहीं किया, इसरो ने भी लॉन्च नहीं किया, इसको लॉन्च किया है यूरोपियन की स्पेस एजेंसी ने लॉन्च किया है। For what? To search life on Jupiter moons. जो मून्स के जुपिटर, जुपिटर है उसके जो मून्स है वहां पर लाइफ सर्च करने के लिए ये मिशन लॉन्च किया गया, that is JUICE. Full form है इसका Jupiter icy moon explore mission. तो पूछ सकते हैं क्वेश्चन आने के चांसेस मेरा मानना है सबसे ज्यादा है, क्योंकि लोग जनरली नासा मार्क कर देंगे इस पर और गलत आंसर हो जाएगा। ओके, आगे इंडिया ने कमिट, क्या देखिएगा कमिट किया है कि वो लिम्फेटिक फिलेरियासिस की जो बीमारी है उसको 2027 तक एलिमिनेट कर देंगे। तो पूछ सकते हैं कब तक का इंडिया का टारगेट है, तो आंसर है 2027। ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट स्पोर्ट्स की न्यूज में आते हैं। स्पोर्ट्स न्यूज भी बहुत इंपॉर्टेंट रही है एग्जाम पर्सपेक्टिव से। सबसे पहले हम बात करते हैं दुरंत कप 2023 की। दुरंत कप फुटबॉल का एक टूर्नामेंट है जिसका 132nd एडिशन 2023 में हुआ और इसको जीता है, याद रखिएगा, मोहन बागन, मोहन बागन सुपर जायंट्स ने जीता है। और किसको हराया उन्होंने? ईस्ट बंगाल को हरा दिया 1-0 से। तो ये आपको याद रखा दुरंत कप 2023 किसने जीता, तो आंसर है मोहन बागन सुपर जायंट्स ने। ओके, जो कि एक फुटबॉल का टूर्नामेंट था, 132nd एडिशन था। ओके, नेक्स्ट एशियन गेम्स 2023 हो रहे हैं, आपको पता होगा अभी रिसेंटली हो रहे हैं और ये गेम्स चलेंगे 8 अक्टूबर तक, ये गेम्स चलने वाले हैं। नाइनटीन्थ एडिशन है, चाइना में हो रहे हैं। चाइना में याद रखिएगा होंगशू जगह है जहां पर ये गेम्स हो रहे हैं। इंडिया की तरफ से इस गेम को फ्लैग बीरर दो लोग बने थे। फ्लैग बीरर मतलब जो फ्लैग लेके चले थे, दो लोग थे, एक थी लोवलीना जो बॉक्सर हैं और एक थे हरमनप्रीत जो कि याद रखिएगा फुट सॉरी हॉकी टीम के कैप्टन हैं। वो दोनों इस बार के एशियन ओपनिंग गेम्स में, याद रखिए एशियन के ओपनिंग गेम्स में फ्लैग बीरर बने थे। ओके, इस बार का ऑफिशियल स्पॉन्सर अगर मैं बात करूं दैट इज टीम इंडिया का इन एशियन गेम्स वो कौन है, तो वो अमूल है। याद रखिएगा अमूल जो है वो ऑफिशियल स्पॉन्सर है इंडियंस का in Olymp in that is Asian Games. Okay, अभी रिसेंटली एशिया कप भी हुआ, ये बता दूं आपको क्रिकेट का एशिया कप हुआ और इसको इंडिया ने जीत लिया है, श्रीलंका को डिफीट किया, 10 विकेट से हरा दिया है। और इसमें मैन ऑफ द मैच बने मोहम्मद सिराज और man of the tournament tournament जो बने वो कुलदीप यादव बने। तो याद रखिएगा फाइनल श्रीलंका के साथ हुआ था और हमने एशिया कप 2023 जीत लिया है। ओके, नेक्स्ट है world athletic championship 2023। World athletic championship 2023 कहाँ हुई? ये हुई हंगरी में, दैट इज बुदापेस्ट में। और इंडिया ने पहली बार इसमें गोल्ड जीता। इंडिया ने एक ही मेडल जीता और वो था गोल्ड, और फर्स्ट टाइम इंडिया ने कोई गोल्ड मेडल जीता है इस चैंपियनशिप में, याद रखिएगा। और गोल्ड मेडल हमको किसने जीता है? नीरज चोपड़ा ने अपनी जेवलिन थ्रो में, उनका थ्रो था 88.17 मीटर और उन्होंने गोल्ड जीता के इंडिया को पहला gold, first time first Indian बन गए जिन्होंने वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप में, याद रखिएगा, गोल्ड दिलाया है। ओके, अभी रिसेंटली नीरज चोपड़ा एक और वैसे न्यूज़ में, क्योंकि ये नीरज चोपड़ा सेकंड आए हैं, फर्स्ट तो नहीं आए हैं, सेकंड आए हैं डायमंड लीग 2023 में। तो पूछ सकते हैं डायमंड लीग 2023 में कौन नीरज चोपड़ा की रैंक क्या थी, तो आंसर वुड बी सेकेंड रैंक थी। ओके, नेक्स्ट रणजी ट्रॉफी 2023 एक क्रिकेट टूर्नामेंट है जिसको 2023 में सौराष्ट्र ने जीता और हराया था बंगाल को, याद रखना आपको, ठीक है, सौराष्ट्र ने फाइनल जीता। ऐसे भी रिसेंटली मेंस का हॉकी वर्ल्ड कप 2023 हुआ और फिफ्टींथ एडिशन था, विनर जर्मनी रहा और रनर अप बेल्जियम था जो कि इंडिया में हो रहा था, याद रखिए भुवनेश्वर, राउरकेला, उड़ीसा में आपको याद रखना है ये हॉकी वर्ल्ड कप हो रहा था। Okay, next Asian kabaddi championship 2023 हुई जो कि साउथ कोरिया में बुसन में हुई और इसको इंडिया ने जीत लिया है। इंडिया ने याद रखिएगा हराया है किसको, ये भी इंपॉर्टेंट है, तो इंडिया ने डिफीट किया यहाँ पे ईरान को, तो ईरान को डिफीट करके इंडिया एशियन कबड्डी चैंपियनशिप बन गई है। कॉमनवेल्थ गेम्स 2026 जो होने वाले थे ऑस्ट्रेलिया विक्टोरिया में होने वाले थे, बट विक्टोरिया ने विड्रॉ कर लिया कि हम इस गेम्स को नहीं करा सकते। ओके, नेक्स्ट याद रखिएगा सात्विक और चिराग का नाम याद रखिएगा। इन पिछले नाइन मंथ्स में इन्होंने चार इंपॉर्टेंट टूर्नामेंट्स जीते हैं, बैडमिंटन खेलते हैं दोनों पर्सनालिटी। इन्होंने स्विस ओपन जीता, एशिया चैंपियनशिप जीती, इंडोनेशियन ओपन जीता और कोरियन ओपन जीता। ये चारों इवेंट जीतने वाले सात्विक और चिराग का डबल्स का ये एक ग्रुप है और ये बड़े अच्छे बैडमिंटन खेलते हैं, तो आपको इनका नाम याद रखना है कि बैडमिंटन के बहुत अच्छे प्लेयर हैं सात्विक और चिराग। ओके, नेक्स्ट है S A double S A double F championship, that is South Asian Football Federation championship. इसको इंडिया ने जीत लिया है और इंडिया ने कुवैत को फाइनल हरा दिया है। पेनल्टी शूटआउट में इंडिया ने इसको जीता फाइव फोर से। दो ग्रुप थे, group A group B. Group A में इंडिया थी, कुवैत थी, नेपाल था, पाकिस्तान था। और ग्रुप बी में लेबनान था, मालदीव था, भूटान था, बांग्लादेश था। तो ये दोनों का मैच, ये पूल थे और फाइनली इंडिया कुवैत का फाइनल हुआ और इंडिया ने चैंपियनशिप जीत ली है। ओके, नेक्स्ट याद रखिएगा ग्रैंड स्लैम टेनिस का 2023, याद रखिएगा चार ग्रैंड स्लैम्स होते हैं और Australian Open, French Open, Wimbledon, US Open, ये चारों ग्रैंड स्लैम हो चुके हैं। और जीतने का सबसे अच्छा तरीका मेंस सिंगल जो है, मेंस की कोई टेंशन नहीं क्योंकि मेंस में सारे एक ही पर्सन जीता है, नोवाक जोकोविच ने, ठीक है, तीनों इवेंट। विंबलडन जो है वो याद रखिए कार्लोस अल्कराज जो है उन्होंने जीता, बाकी तीनों आप देख रहे होंगे नोवाक जोकोविच ने जीता है। वुमेन्स में जरूर ऑस्ट्रेलियन ओपन अरियांका सबलेंका ने जीता है। अगर मैं बात करूं फ्रेंच ओपन तो वो अगा स्वातिक ने जीता है। और अगर बात करूं विंबलडन की तो याद रखिएगा मार्केटा वोंड्रोसोवा ने जीता है। और अगर यूएस ओपन की बात करूं तो कोको गॉफ ने जीता है। तो वुमेन्स सब अलग अलग हैं, थोड़ा डिफिकल्ट है, बट मेंस सिंगल का याद करना आसान है, वुमेन्स सिंगल का याद करना थोड़ा डिफिकल्ट है, बट आप याद कर लेना। ये सारी चीज़ मैंने ऑलरेडी पढ़ा भी रखी है, तो ये आपको सारे ग्रैंड स्लैम्स याद रखना है टेनिस के। Okay, next chess world cup 2023 Baku Azerbaijan में हुआ। यहाँ प्रज्ञानंद हमारे जीत नहीं पाए, वो सिल्वर मेडल जीता उन्होंने, वो रनर अप रहे हैं। और जीता है मैग्नस कार्लसन जो कि नॉर्वे के प्लेयर, उन्होंने इस वर्ल्ड कप को जीत लिया है। ओके, नेक्स्ट आपको याद रखना है world archery championship 2023। World archery championship 2023 की बात करूं तो ये बर्लिन जर्मनी में हो रही थी, जुलाई अगस्त के बीच में चैंपियनशिप हुई। खास बात है इंडिया ने यहाँ पर टॉप किया है, इंडिया के टोटल फोर मेडल्स रहे हैं, तीन गोल्ड और एक ब्रॉन्ज। और याद रखिएगा इंडिया टॉप किया है इस वर्ल्ड आर्चरी चैंपियनशिप में, जिसमें इनका नाम जरूर याद रखिएगा अदिति स्वामी का। ये एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा अदिति स्वामी कौन से स्पोर्ट्स से बिलोंग करती हैं, तो आंसर वुड बी याद रखिएगा दैट इज आर्चरी से बिलोंग करती है। उन्होंने गोल्ड जो जीता है, फर्स्ट टाइम इंडिया ने आर्चरी याद रखिएगा आर्चरी वर्ल्ड चैंपियनशिप में गोल्ड किसी इंडिविजुअल ने जीता होगा तो वो यही है, ठीक है, तो इसलिए ये पर्सनैलिटी भी इंपॉर्टेंट है। ओके, नेक्स्ट 2023 का फीफा वुमेन्स वर्ल्ड कप हुआ जो होस्ट करा था ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड। जुलाई अगस्त में इवेंट हो रहा था और इसको जीत लिया स्पेन ने। स्पेन ने इंग्लैंड को 1-0 से हरा दिया, तो फाइनल वुमेन्स में स्पेन ने जीता है। नेक्स्ट है वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 कोपेनहेगन डेनमार्क में हो रही थी। याद रखिएगा इंडिया के पास एक ही मेडल आया है और वो जीता है इनको ब्रॉन्ज मेडल एच एस प्रणॉय ने। मतलब यहाँ पर सात्विक और चिराग नहीं जीत पाए, बट इन्होंने अपन को ब्रॉन्ज मेडल जिताया है। ओके, नेक्स्ट है स्क्वैश वर्ल्ड कप 2023 जो कि चेन्नई तमिलनाडु में हो रहा था और स्क्वैश को जीत लिया है इजिप्ट ने। तो याद रखिएगा इजिप्ट में जीत लिया, इजिप्ट ने जीत लिया और हराया है मलेशिया को। ओके, नेक्स्ट अभी थर्टी सेवेंथ एडिशन का इंडियन नेशनल गेम्स होने वाले हैं और ये होंगे आपके गोवा में। इसका मैस्कॉट आप देख सकते हैं वो है मोगा, जो इंडियन बिसन होता है वो इसका मैस्कॉट है, तो आप यहाँ पर इसका मैस्कॉट भी देख सकते हैं। ओके, नेक्स्ट है याद रखिए K I T university, K I I T university, Kalinga university की बात करूँ जो कि उड़ीसा में है, वहाँ ने उसने पहला जनजाति खेल महोत्सव ऑर्गेनाइज किया गया। तो पूछ सकते हैं जनजाति खेल महोत्सव फर्स्ट कहाँ ऑर्गेनाइज किया, तो करेक्ट आंसर उड़ीसा में, ठीक है। नेक्स्ट है आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल हुआ जो कि इंग्लैंड में हुआ था, ओवल के ग्राउंड में फाइनल हुआ और ऑस्ट्रेलिया ने इंडिया को हरा के वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप ऑस्ट्रेलिया ने जीत लिया क्रिकेट के टूर्नामेंट में। ओके, नेक्स्ट है third Khelo India university games 2023 UP में हुए और सबसे ज़्यादा मेडल जीतने वाली कौन सी यूनिवर्सिटी बनी, वो है पंजाब यूनिवर्सिटी। 26 गोल्ड, 17 सिल्वर और 26 ब्रॉन्ज मेडल जीत के पंजाब यूनिवर्सिटी ने टॉप किया है। ओके, और इस बार का खेलो यूनिवर्सिटी गेम जो थर्ड एडिशन था उसका मैस्कॉट जो था वो था स्वैम्प डियर, जो कि बारह सिंगा जिसको आप कहते हैं, जो कि याद रखिएगा स्टेट एनिमल भी है यूपी का और इसका नाम वहां पर रखा था मैस्कॉट में जीतू। आप यहाँ पर उसकी इमेज देख सकते हैं। ओके, नेक्स्ट है आईपीएल 2023 फाइनल। आप सबको पता होगा चेन्नई सुपर किंग्स ने फाइनल जीता इसको, ये आप सबको पता होना चाहिए। और चेन्नई ने फिफ्थ टाइम याद रखिएगा आईपीएल का कप जीता है और मुंबई की बराबरी की, मुंबई ने भी 5 टाइम्स आईपीएल कप जीता हुआ है। ओके, ऑरेंज कैप जीतने वाले बने हैं शुभमन गिल, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है। और पर्पल कैप जीतने वाले बने हैं दैट इज मोहम्मद शमी। सबसे ज़्यादा विकेट्स इन्होंने लिए थे, सबसे ज़्यादा रन इन्होंने बनाए थे, इसलिए ऑरेंज और पर्पल कैप अलग अलग मिली है। ओके, आगे बात करते हैं हम that is women's premier league. IPL की बात, वुमेन्स प्रीमियर लीग की बात करें तो उसको जीत लिया मुंबई इंडियंस ने, वुमेन्स वाला मुंबई इंडियंस ने जीता और हराया है दिल्ली कैपिटल्स को। ओके, संतोष ट्रॉफी फुटबॉल का टूर्नामेंट है 2023, इसको विनर जो है कर्नाटका ने जीता है, रनर अप जो रहा है वो मेघालय रहा है, वेन्यू सऊदी अरेबिया था, तो विनर बस याद रखिएगा दैट इज कर्नाटका। तो ये थी सारी स्पोर्ट्स की न्यूज़ पिछले 9 मंथ की। आगे बढ़ते हैं, अब हम आते हैं इंटरनेशनल न्यूज़ में, इसलिए मैं कह रहा हूँ लेक्चर को एंड तक देखना, एक कंप्लीट लेक्चर है, सारी चीज़ें मैंने कवर की है। इंटरनेशनल न्यूज़ में बात करें तो रिसेंटली सिंगापुर के प्रेसिडेंट का इलेक्शन हुआ और इस इलेक्शन को जीत रहा है याद रखिएगा तारामन जो है, उन्होंने प्रेसिडेंट का इलेक्शन जीत लिया। और पूछ सकते हैं सिंगापुर के प्रेसिडेंट अभी रिसेंटली कौन बने हैं। ओके, नेक्स्ट याद रखिएगा नगोर्नो काराबख कॉन्फ्लिक्ट, ये कॉन्फ्लिक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। एक, देखा था आपने इस साल यूपीएससी में भी क्वेश्चन पूछा गया था, पूछ सकते हैं कॉन्फ्लिक्ट किन दो कंट्रीज के बीच में, तो कॉन्फ्लिक्ट जो है अजरबैजान और अर्मेनिया, डबल ए आपको याद रखना है, अर्मेनिया और अजरबैजान के बीच का एक कॉन्फ्लिक्ट है। आप इसका डिटेल्स पढ़ सकते हो, बट अभी मैं ऑब्जेक्टिव पर्सपेक्टिव से बता रहा हूँ, तो याद रखना है किसके बीच का एक कॉन्फ्लिक्ट है। ओके, रिसेंटली ऑपरेशन दोस्त 2023 हमने लॉन्च किया था, क्योंकि आपको पता होगा 7.8 मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक आया सीरिया और टर्की में, तो उनको हेल्प करने के लिए इंडियन गवर्नमेंट ने ऑपरेशन दोस्त टर्की और सीरिया में चलाया था टू हेल्प जिनकी डिजास्टर में दिक्कतें आई उनको, उस कंट्री को हेल्प करने के लिए सीरिया और टर्की दोनों के लिए ऑपरेशन दोस्त चलाया गया। ओके, नेक्स्ट है येती एयरलाइंस फ्लाइट 691, ये इंपॉर्टेंट है। फेब में आपको पता होगा इसका क्रैश हो गया था और बड़ा इंपॉर्टेंट क्रैश रहा, बहुत न्यूज़ में भी चला। फ्लाइट काठमांडू से पोखरन नेपाल जा रही थी और इसका फ्लाइट में इसका क्रैश हो जाता है, तो इसलिए आपको याद रखना है, ये पूछ सकते हैं कौन सी एयरलाइंस थी, यूपीपीसीएस में क्वेश्चन पूछा भी गया था। ओके, नेक्स्ट उजर दैट उज़्बेकिस्तान के प्रेसिडेंट हैं, uh, उन्होंने रेफरेंडम जीत लिया है और रेफरेंडम में बात की गई थी, रेफरेंडम अगर जीतते हैं वो तो कॉन्स्टिट्यूशन को रीराइट किया जाएगा, तो कॉन्स्टिट्यूशन को रीराइट कराने का रेफरेंडम किस कंट्री ने करा रही है, तो आंसर है उज़्बेकिस्तान। ओके, कमेंट बॉक्स में मुझे उज़्बेकिस्तान की कैपिटल आप कमेंट बॉक्स से मेंशन करिए। ओके, आगे बात करते हैं, डेनमार्क जो है पहली कंट्री बन गई to import CO2 and bury it under sea. CO2 को इंपोर्ट करेगी और उसको बरी करेगी, ठीक है, उस वो पहली कंट्री कौन बनी, तो आंसर डेनमार्क बनी है। ओके, नेक्स्ट डेकन यूनिवर्सिटी जो ऑस्ट्रेलिया की यूनिवर्सिटी है, ये पहली ऐसी इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी है, या आप कह सकते हैं फॉरेन यूनिवर्सिटी है, जो आपको याद रखना है ओपन इंटरनेशनल, अपना इंटरनेशनल ब्रांच जो है वो इंडिया में पहली कोई यूनिवर्सिटी है, फॉरेन यूनिवर्सिटी जो अपना इंटरनेशनल ब्रांच ओपन कर रही है, और वो बनी है डेकन यूनिवर्सिटी ऑस्ट्रेलिया की। ये अपनी ब्रांच याद रखिए गांधीनगर में गिफ्ट सिटी में ओपन कर रही है, ठीक है, तो ये भी याद रखना गिफ्ट सिटी में गांधीनगर में ओपन कर रही है। नेक्स्ट ऑपरेशन कावेरी, ये operation Kaveri is important. Operation Kaveri code name है, इंडिया यहाँ पर इवैक्यूएट कर रहा था अपने सिटीजन्स को, कहाँ से, सुदान से, क्योंकि सुदान में इश्यूज चल रहे थे बिटवीन their army और पैरामिलिट्री फोर्सेस, तो अपने लोगों को वहाँ से इवैक्यूएट किया अंडर ऑपरेशन, याद रखिएगा क्या, ऑपरेशन कावेरी, तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट आता है दैट इज फिनलैंड। फिनलैंड अभी रिसेंटली नाटो का थर्टी फर्स्ट मेंबर बना है, तो पूछ सकते हैं नाटो का रिसेंट मेंबर कौन बना है, तो आंसर है फिनलैंड। नाटो का हेडक्वार्टर आप सबको पता होगा बेल्जियम ब्रुसेल्स में है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है टाइटन, ये भी बहुत न्यूज़ में था, क्यों था, ये एक सबमर्सिबल, याद रखिएगा डीप सी सबमर्सिबल है, सबमर्सिबल एक तरह पनडुब्बी तो नहीं कहेंगे अपन, बट उसी तरह आप मान सकते हो। और टाइटैनिक को देखने के लिए, अरे ये आपको पता होगा दैट अटलांटिक ओशन में ये एक कंपनी है that is ocean gate expedition, उसकी ये सबमर्सिबल था टाइटन जिसमें लोग बैठ के जा रहे थे, बट ये फाइनली क्रैश हो गया। और इसकी याद रखिएगा इसकी डिवास्टेशन के थ्रू बहुत से लोग जो इसमें गए थे उन सबकी डेथ हो जाती है। ओके, तो पाँच छः लोग थे जिनकी डेथ हो गई। तो पूछ सकते हैं टाइटन क्या है, तो सबमर्सिबल है, डीप सी सबमर्सिबल है, ठीक है। नेक्स्ट है इंडिया का लॉन्गेस्ट टनल, जिसका नाम आपको याद रखा एसपी मुखर्जी, श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पर रखा गया है। इस टनल का पहले नाम याद रखिएगा चेनानी नाशी टनल था, बट अब इसका नाम चेंज कर दिया गया श्यामा प्रसाद मुखर्जी टनल। याद रखिए जम्मू एंड कश्मीर में है लॉन्गेस्ट Highway tunnel in India आपसे पूछा जाए तो आंसर है श्यामा प्रसाद मुखर्जी टनल। ओके, और ये 9 किलोमीटर का टनल है, उधमपुर से दैट इज रंबन जब जम्मू को कनेक्ट करता है। तो ये पूछ सकते हैं कि इंडिया ने रिसेंटली रीनेम किया किसके नाम पे, तो आपको याद रखना है। ओके, नेक्स्ट अभी श्रीलंका के प्रेसिडेंट थे जो इंडिया आते हैं, ऑफिशियल विजिट थी उनका, उनका नाम याद रखिएगा रनिल विक्रमसिंघे उनका नाम है, और वो इंडिया आए और प्राइम मिनिस्टर मोदी ने उनको बोला थर्टीन अमेंडमेंट को आप जल्दी अप्लाई करिए। वहाँ पर थर्टीन अमेंडमेंट क्या बोलता है? थर्टीन अमेंडमेंट ये बोलता है कि वहाँ के जो तमिल्स हैं श्रीलंका के, उनको जो वहाँ के प्रोविंसेस हैं तो वहाँ पर ज़्यादा राइट्स मिले प्रोविंसेस को, वो थर्टीन अमेंडमेंट बोलता है, जिससे कि जो वहाँ के तमिल्स हैं उनको बेनिफिट होगा। और आपको पता होगा उनका तमिल का कनेक्शन हमारी इंडिया से बहुत ज़्यादा है। ठीक है, मैं डिटेल में इस लेक्चर को ऑलरेडी पोस्ट इंडिपेंडेंस में पढ़ाया हुआ है। ओके, नेक्स्ट आप बात करते हैं रीजनल ऑफिस अभी ओपन किया गया है यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन का, और ये कहाँ ओपन किया गया? ये ओपन किया गया है न्यू दिल्ली में। ठीक है, नेक्स्ट ओमान ने हिस्ट्री बना दी है क्योंकि पहली फॉरेन कंट्री बनी है जिसने अपने आप को प्रमोट किया है थ्रू योगा। तो पूछ सकते हैं कौन सी कंट्री पहली बनी है, तो करेक्ट आंसर है ओमान बनी है। ओके, नेक्स्ट है इंडिया ने international big cat alliance launch किया है। What is this big cat alliance? इसमें सेवन बिग कैट्स को वर्ल्ड में कंजर्व करने की बात की जा रही है। वो सेवन बिग कैट्स हैं, एक है जागुआर, एक है प्यूमा, एक है लेपर्ड, लायन, टाइगर, चीता और स्नो लेपर्ड। इन सेवन को प्रिजर्व करने के लिए इंडिया ने इनिशिएटिव लॉन्च किया है। नेपाल ने इस इनिशिएटिव को ज्वाइन भी किया, बहुत सी कंट्रीज ज्वाइन भी कर रही हैं। ओके, नेक्स्ट है न्यूजीलैंड पहली कंट्री बनी है इसने प्लास्टिक प्रोड्यूस बैग्स को बैन किया, तो पूछ सकते हैं कौन पहली कंट्री बनी है, तो करेक्ट आंसर है न्यूजीलैंड बनी है। ओके, नेक्स्ट है टर्की के प्रेसिडेंट अभी रिसेंटली इलेक्शन जीता, उनका नाम याद रखिएगा एर्डोगन। पूछ सकते हैं आपसे कि टर्की के रिसेंट प्रेसिडेंट का नाम क्या है जो अभी रिसेंटली इलेक्ट हुए हैं, तो करेक्ट आंसर है एर्डोगन। ओके, अब हम कुछ नेशनल न्यूज़ में आते हैं। देखिए बहुत सारी चीज़ें हैं, एग्जाम पर्सपेक्टिव से सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं बताता जा रहा हूँ। लेक्चर को एंड तक देखना बहुत ज़रूरी है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब आते हैं हम नेशनल न्यूज़ में। नेशनल न्यूज़ में क्या क्या चीज़ें न्यूज़ में, पहली बात रिपब्लिक डे 2023, अब तो अगला रिपब्लिक डे आने वाला है, आपको पता होगा 2024 का, उसमें हम क्वाड के मेंबर्स को बुलाने वाले हैं। ठीक है, क्वाड के चार मेंबर्स हैं, इंडिया है, यूएसए है, जापान है और ऑस्ट्रेलिया है। उन चारों को, चारों एक साथ रहेंगे, तो देखते हैं वो आते हैं कि नहीं आते हैं। बट अभी रिपब्लिक डे 2023 गया जो सेवेंटी फोर्थ रिपब्लिक डे था ट्वेंटी सिक्स जैन 2023 में। ओके, थीम थी जन भागीदारी, और इस बार के चीफ गेस्ट जो थे वो इजिप्ट के प्रेसिडेंट याद रखिए अब्देल फतेह अल सीसी जो थे वो इस बार के चीफ गेस्ट थे। Okay, recently Ganga Vilas cruise launch की गई और ये इंडिया वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट रिवर क्रूज थी जो कि वाराणसी से जा रही थी डिब्रूगढ़ दैट इज असम तक, और ये पांच स्टेट से होते हुए गई प्लस एक कंट्री से भी, UP, Bihar, Jharkhand, Kolkata that is West Bengal, Dhaka and Assam. तो याद रखिएगा ढाका से भी पास हुई थी, दैट इज एट बांग्लादेश से ये रिवर क्रूज पास हुई थी, तो ये भी आपको याद रखना है। ओके, नेक्स्ट है शोम ब्रिज, अभी अरुणाचल प्रदेश में इनॉग्रेट किया गया है, इसको बनाया गया है बीआरओ ने, that is border road organisation में। ओके, नेक्स्ट है प्रोजेक्ट चीता। प्रोजेक्ट चीता आप सबको पता होगा, चीता स्टेट जो है वो मध्य प्रदेश बन गया है। प्रोजेक्ट चीता की बात करूँ, चीता जो एक संस्कृत ओरिजिन वर्ड है जिसका मतलब होता है पेंटेड। और अभी आपको पता होगा बहुत सारे चीता, पहले हम आठ चीताज हम लेके आए नमीबिया से, फिर बारह चीता और लेके आए हम साउथ अफ्रीका से, और ये सारे चीता आ रहे थे कहाँ पर, मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में। ओके, और ये बात बता दूं मैं आपको कि हमने ये भी एग्रीमेंट साइन किया साउथ अफ्रीका से कि हम अगले दस सालों में हंड्रेड चीताज जो हैं वो साउथ अफ्रीका से लेके आएंगे। और खास बात देखिए मैंने बताया ट्वेल्व चीता जो हैं हम साउथ अफ्रीका से लेके आए थे और एट चीता हम नमीबिया से लेके आए थे। ओके, नेक्स्ट बात करता हूं मैं, मुंबई का चर्च गेट रेलवे स्टेशन का रीनेम हो गया है, नाम चेंज कर दिया गया है। इंडिया के पहले आरबीआई गवर्नर जो थे, इंडियन आरबीआई गवर्नर, इनका नाम था सी डी देशमुख, उनके नाम पर इस रेलवे स्टेशन का नाम रखा गया है। ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है ऑपरेशन करुणा 2023। एक साइक्लोन आता है that is at Bay of Bengal, उसका नाम था साइक्लोन मोचा। इस साइक्लोन का नाम रखा था यमन ने, और ये साइक्लोन की वजह से बहुत ज़्यादा हार्म, मतलब बहुत ज़्यादा इफेक्ट जो हुआ म्यांमार को देखना पड़ा। म्यांमार की हेल्प करने के लिए हमने एक ऑपरेशन करुणा लॉन्च किया था टू हेल्प म्यांमार। ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, बेंगलुरु जो है it became the first Indian city to join world cities culture forum. पूछ सकते हैं कौन सी पहली कंट्री बनी है, तो correct answer world cities culture forum जो है उसको ज्वाइन करने वाली इंडिया की पहली सिटी जो है वो बेंगलुरु है। वैसे वर्ल्ड की ओवरऑल तो फोर्टी फर्स्ट थी ये, बट इंडिया की फर्स्ट है, ठीक है, पूछ सकते हैं। पीएम ने रिसेंटली लॉन्च किया है नेशन का पहला वाटर मेट्रो, और पूछ सकते हैं कहां पर लॉन्च किया गया, तो करेक्ट आंसर है कोची, कोची में लॉन्च किया गया, that is at Kerala. Okay, Jammu and Kashmir की बटरफ्लाई का नाम इसलिए बता रहा हूं मैं क्योंकि लास्ट टाइम यूपीएससी में क्वेश्चन आ चुका है एक बार कि एक नई बटरफ्लाई स्टेट बर्ड बनी थी, तो पूछा गया था क्वेश्चन, तो पूछ सकते हैं butterfly of Jammu and Kashmir, तो यार कि ब्लू पैंसी जो है उसका नाम है, देख सकते हैं इमेज है जम्मू एंड कश्मीर की बटरफ्लाई बनी है, स्टेट बटरफ्लाई बनी है। ओके, नेक्स्ट पीएम ने इनॉग्रेट किया है हीरा ग्लोबल कन्वेंशन सेंटर, पूछ सकते हैं कहाँ इनॉग्रेट किया है, करेक्ट आंसर आंध्र प्रदेश में वर्चुअल कॉन्फ्रेंस के थ्रू इनॉग्रेट किया। ओके, नेक्स्ट है इंडिया का पहला ऑनलाइन गेमिंग एकेडमी कहाँ लॉन्च की गई है, तो वो लॉन्च की गई है मध्य प्रदेश में, online gaming academy. Okay, next अभी रिसेंटली सर्ट इन ने अलर्ट इशू किया है एक रैंसमवेयर का, उसका नाम आपको याद रखना है, रैंसमवेयर का नाम है अकीरा, तो पूछ सकते हो उस रैंसमवेयर का नाम क्या है, तो करेक्ट आंसर है that is Akira. Okay, next है लवासा। लवासा क्या है, पुणे में है, पुणे के पास में है। इंडिया का पहला प्राइवेट हिल स्टेशन है जो पुणे के पास में, जिसको सोल्ड आउट किया गया है। और डार्विन प्लेटफॉर्म इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी उसको वन पॉइंट एट थाउजेंड करोड़ में, ये याद रखिएगा जो इंपॉर्टेंट मैंने बताया लवासा जो इंडिया का प्राइवेट प्राइवेट हिल स्टेशन था, इसको सोल्ड आउट किया गया है। ओके, नेक्स्ट बात करता हूँ तमिलनाडु गवर्नमेंट की, क्यों? क्योंकि इंडिया का first ever night street racing circuit जो है वो चेन्नई में डेवलप किया जा रहा है, Chennai that is Tamil Nadu. Okay, Next Namo 108, what is this? ये एक लोटस है जिसमें 108 पेटल्स हैं, ठीक है। इसको बनाया है लखनऊ की base CSIR, that is National Botanical Research Institute ने मिलकर बनाया है, इन्होंने बनाया और इसका नाम रखा गया है नमो 108। तो लोटस की वैरायटी इसमें 108 पेटल्स है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, इंडिया का first three D printed post office कहाँ इनॉग्रेट किया गया? कर्नाटका में बेंगलुरु में। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। ओके, इंडिया का पहला अंडर वाटर मेट्रो याद रखिएगा सक्सेसफुली कहां पर लॉन्च किया, बनाया जा रहा है अंडर वाटर मेट्रो? तो वो आंसर है वेस्ट बंगाल में, हुगली रिवर कोलकाता में ये अंडर वाटर मेट्रो बन रहा है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं अपॉइंटमेंट्स की, ठीक है। नई नई अपॉइंटमेंट्स हुई हैं तो देख लेते हैं नई नई अपॉइंटमेंट्स किस किस की हुई हैं। सिर्फ गो थ्रू करना एक एक करके। सबसे पहले अब ईडी एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट के नए डायरेक्टर अपॉइंट हो गए हैं, इनका नाम है राहुल नवीन। तो पूछ सकते हैं नए ईडी के डायरेक्टर का नाम क्या है, तो करेक्ट आंसर राहुल नवीन। ईडी बार बार आप सुनते रहते हैं इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। ओके, नेक्स्ट है director general of Akashvani, that is Vasudha Gupta, आपको नाम याद रखना है। ओके, नेक्स्ट है FTTI, that is Film and Television Institute of India, इसके याद रखिए प्रेसिडेंट अपॉइंट हुए, इनका नाम है आर माधवन। शायद आपने इनकी मूवी देखी होगी और रिसेंटली ये अपॉइंट हुए हैं। ओके, नेक्स्ट है मनीष देसाई बने हैं डायरेक्टर जनरल किसके, दैट इज हेड बने हैं प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो पीआईबी के हेड बने हैं, ये भी आपको याद रखना मनीष देसाई। Jaya Verma Sinha, this is very important, आ सकता है एग्जाम में। पहली वुमेन बनी है जो रेलवे बोर्ड की हेड बनी है, तो याद रखिएगा रेलवे बोर्ड की चेयरमैन बनने वाली पहली वुमेन बन गई है जया वर्मा सिन्हा, जो अभी रिसेंटली अपॉइंट हुई हैं। ओके, सीवीसी के नए कमिश्नर अपॉइंट हुए, सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर, उनका नाम है पीके श्रीवास्तव, प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। रवि सिन्हा रॉ के नए चीफ अपॉइंट हुए हैं, ये आपको याद रखना है। Okay, Rashmi Shukla director general appoint हुई है किसकी, दैट इज सशस्त्र सीमा बल एसएसबी की, याद रखिएगा, जो कि इंडिया नेपाल और इंडिया भूटान को गार्ड करती है, उसकी याद रखिएगा रश्मि शुक्ला जो है वो डायरेक्टर जनरल अपॉइंट हुई है। ओके, नेक्स्ट है नितिन अग्रवाल, ये बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के डायरेक्टर जनरल अपॉइंट हुए हैं। ओके, नेक्स्ट है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, इसकी चेयरपर्सन अपॉइंट हुई, इनका नाम है रवनीत कौर, जो भी रिसेंटली अपॉइंट हुई है। मनोज सोनी याद रखिएगा यूपीएससी के चेयरमैन अपॉइंट हुए हैं, ये भी आपको याद रखना है। जनार्दन प्रसाद ये रिसेंटली डायरेक्टर जनरल अपॉइंट हुए हैं किसके, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के। तो पूछ सकते हैं डायरेक्टर जनरल कौन अपॉइंट हुए, करना करेक्ट आंसर जनार्दन प्रसाद। अजय बांगा आपको पता होगा वर्ल्ड बैंक के अब ये हेड हो गए हैं, याद रखिए is the president of World Bank, तो करेक्ट आंसर है अजय बांगा। ओके, नेक्स्ट है सीबीआई की बात करूं, सीबीआई भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ईडी इस तरह इंपॉर्टेंट है, सीबीआई भी हम सुनते रहते हैं, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, उसके नए डायरेक्टर अपॉइंट हुए Praveen Sood. Okay, NDB bank, new development bank, BRICS का बैंक है, आपने सुना होगा, इसकी नई प्रेसिडेंट याद रखिएगा इसका नया प्रेसिडेंट अपॉइंट हुआ है न्यू डेवलपमेंट बैंक का, जिनका नाम है दिलिमा वना रोसेफ, ये ब्राजील की फॉर्मर प्रेसिडेंट रह चुकी हैं और रिसेंटली अभी एनडीबी बैंक की प्रेसिडेंट अपॉइंट हुई है। ओके, राकेश पाल ये डायरेक्टर जनरल अपॉइंट हुए हैं इंडियन कोस्टल गार्ड के। ओके।
नेक्स्ट याद रखिए Manoj Yadav director general appoint हुए रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के, याद रखिएगा किसके, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के। सारी अपॉइंटमेंट्स आपको याद करना है, एक बार गो थ्रू करना है। Okay, Shahrukh Khan ICC world cup 2023 जो कि इंडिया में हो रहा है उसके ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट हुए हैं। Okay, next Tushar Mehta solicitor general of India appoint हुए हैं। कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताइए who is the attorney general of India. Attorney general of India कौन है, क्योंकि सॉलिसिटर जनरल तो रिसेंटली वापस यही अपॉइंट हो गए हैं, but attorney general of India आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करेंगे। ओके, जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव ये अपॉइंट हुए हैं नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल के chairman. Okay, next Surekha Yadav की बात करता हूं, एशिया की फर्स्ट वुमेन लोको पायलट हैं, ये पहली फीमेल बनी है जो वंदे भारत ट्रेन को रन कर रही है। तो पहली वुमेन जो वंदे भारत ट्रेन को रन कर रही है उनका नाम है Surekha Yadav. Okay, controller general of account CGA कौन अपॉइंट हुए हैं, एस एस दुबे। तो यार controller general of account S S Dubey. Permanent representative of India in United Nation कौन है, वुमेन आप यहां पर देख रहे होंगे रुचिरा काम्बोज, तो इनका नाम भी आपको याद रखना है, Kamboj. Okay, CBIC that is central board of indirect taxes and custom, इसके चेयरपर्सन अपॉइंट हुए हैं संजय कुमार अग्रवाल। तो याद रखिए संजय जी जो हैं वो सीबीआईसी के चेयरमैन अपॉइंट हुए हैं। ओके, सचिन तेंदुलकर बने हैं इलेक्शन कमीशन के national icon. Of course voting होने वाला है, 2024 का इलेक्शन है, उसको देखते हुए सचिन तेंदुलकर को नेशनल आइकॉन बनाया गया है। ट्विटर की नई सीईओ अपॉइंट हुई है लिंडा याक्रिनो, याद रखना आपको ट्विटर की नई सीईओ है। परमिंदर चोपड़ा जो है वो याद रखिएगा पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन की फर्स्ट वुमेन जो है जो इसकी चेयरपर्सन अपॉइंट हुई है परमिंदर चोपड़ा। ओके, नेक्स्ट है यूट्यूब के सीईओ, वीडियो आप देख रहे हैं तो आपको पता है सीईओ कौन है, नील मोहन है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ सकते हैं। ओके, सीईओ नीति आयोग के अपॉइंट हुए हैं बीवीआर सुब्रमण्यम, ठीक है, तो याद रखें सीईओ कौन है, बीवीआर सुब्रमण्यम। आप मुझे बताइए चेयरमैन इसके प्राइम मिनिस्टर होते हैं, वाइस चेयरमैन कौन है एट प्रेजेंट नीति आयोग के, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करेंगे। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब ये थी इंपॉर्टेंट्स, अब हम आगे बढ़ते हैं इंपॉर्टेंट समिट्स देखते हैं जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, तो इंपॉर्टेंट समिट्स देख लेते हैं कौन कौन सी हैं। सबसे पहले फिफ्टींथ ब्रिक्स समिट 2023। ओके, तो ये समिट जो है आपको बताऊं जी कहाँ हुई है, साउथ अफ्रीका के जोहानसबर्ग में। तो फिफ्टींथ समिट साउथ अफ्रीका के जोहानसबर्ग में हुई। थीम थी ब्रिक्स एंड अफ्रीका। इसमें यार ब्रिक्स में पांच मेंबर्स होते हैं, Brazil, Russia, India, China, South Africa, but इसमें अब नए सिक्स मेंबर्स और ऐड कर दिए गए हैं। इसी मीटिंग में डिसाइड हुआ कि सिक्स मेंबर्स और ऐड किए जाएंगे, वो थे Egypt, Iran, Saudi Arabia, UAE, Ethiopia and Argentina. तो अब टोटल हो गए इसमें इलेवन मेंबर्स, आपको याद रखना है, ठीक है। और इनकी मेंबरशिप एक जनवरी 2024 से लागू भी हो जाएगी। ओके, नेक्स्ट है वर्ल्ड कॉफी कॉन्फ्रेंस 2023, ये हुई अभी रिसेंटली बेंगलुरु में। ओके, नेक्स्ट है G twenty global food regulator summit, important है क्योंकि फर्स्ट टाइम ये समिट इंडिया में हुई है, और इंडिया में कहाँ हुई है, न्यू दिल्ली में हुई है। जुलाई में ये ग्लोबल फूड रेगुलेटर समिट हुई। Fifth helicopter and small aircraft summit ये हुई है मध्य प्रदेश के खजुराहो में। ओके, आप मुझे एविएशन मिनिस्टर कौन है at present, who is the central aviation minister, केंद्र में एविएशन मिनिस्टर कौन है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। Okay, hundred eighth Indian science congress ये हुई नागपुर में, आरटीएम यूनिवर्सिटी में। कहां पर, आरटीएम यूनिवर्सिटी में। थीम थी science and technology for sustainable development and with women empowerment.
ईरान जो है वो एससीओ शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर बन गया है, नाइन्थ, नाइन्थ मेंबर हो गया है। पहले 8 मेंबर थे शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के, जिसके इंडिया और पाकिस्तान दोनों मेंबर हैं। अब टोटल 9 मेंबर्स हो गए हैं, कोई ईरान ने रिसेंटली ज्वाइन किया है। और अभी ये समिट इस बार होस्ट एससीओ की 2023 की समिट इंडिया होस्ट कर रहा था और इंडिया ने इसको वर्चुअली इस समिट को होल्ड किया है, होस्ट किया है। प्राइम मिनिस्टर ने इनॉग्रेट किया global millet conference. Global millet conference कहाँ हुई है? दैट इज न्यू दिल्ली में, जिसको आप श्री अन्न कॉन्फ्रेंस भी कह सकते हैं। नेक्स्ट है थर्ड फिपिक समिट। फिपिक क्या है? Forum of India Pacific cooperation, इसकी समिट हुई है और ये समिट हुई है पापा न्यू गिनिया में, ठीक है। तो थर्ड समिट थी ये, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने पार्टिसिपेट भी किया है। नेक्स्ट है क्वाड समिट 2024 जो कि होने वाली है इंडिया में, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है। ग्लोबल इंडिया एआई 2023 समिट, ये भी इंडिया में होने वाली है, फर्स्ट टाइम इंडिया होस्ट करेगा, तो इसलिए ये समिट भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है फोर्टी सेकेंड और फोर्टी थर्ड एशियन समिट 2023, दोनों ही समिट इस बार की कहाँ हुई है? इंडोनेशिया में हुई है, ये भी याद रखिएगा। 2023 की समिट कहाँ हुई है? दैट इज जकार्ता में, इंडोनेशिया में। अब हम कुछ इंडेक्सेस की डिफरेंट डिफरेंट रैंकिंग्स देख लेते हैं, कौन कौन से इंडेक्स पिछले 9 मंथ में न्यूज़ में रहे। जैसे कि हेनले पासपोर्ट इंडेक्स, जिसमें इंडिया की रैंक है एट्टी और इसको टॉप रैंक पे था Singapore. Okay, energy transition index, इसको वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम पब्लिश करता है, इंडिया की रैंक थी 67, टॉप रैंक थी स्वीडन की। इंटरनेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स 2023, इंडिया की रैंक थी फोर्टी सेकेंड, टॉप रैंक थी यूएसए की, पब्लिश करता है US chamber of commerce. World happiness index 2023, India की रैंक थी 126 आउट ऑफ 146 कंट्री, रैंक 1 पे था फिनलैंड, लास्ट रैंक थी अफगानिस्तान की, इसको पब्लिश करता है UN sustainable development solution network. Okay, next था fifth state food safety index 2023, इसको annually F double S A I food safety standard authority of India जो है वो पब्लिश करता है। और याद रखिएगा लार्जेस्ट स्टेट में रैंक 1 पर था केरल। ओके, केरल के गवर्नर का नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। ओके, नेक्स्ट है ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2023, इसको पब्लिश करता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, रैंक 1 पे था आइसलैंड और इंडिया की रैंक थी 127 out of 146 countries. Okay, global liveability index 2023, इसको पब्लिश किया है इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट ने, ई आई यू पब्लिश करता है। और रैंक 1 पे सबसे अच्छा लिवेबल कंट्री कौन सी थी? वो थी वियना सिटी थी और रैंक 1 पर थी, जो कि ऑस्ट्रिया जो कंट्री है उसकी कैपिटल है, वो रैंक 1 पे थी। तो वियना जो थी वो रैंक 1 पे थी। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। Next world press freedom index 2023, reporter without borders इसे पब्लिश करता है। इंडिया की रैंक थी 161 आउट ऑफ 180 कंट्रीज और टॉप कंट्री थी नॉर्वे। लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 इसको पब्लिश करता है वर्ल्ड बैंक, इंडिया की रैंक थी 38 आउट ऑफ 139 कंट्रीज। अब हम कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड्स देख लेते हैं जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। तो अब रिसेंट इंपॉर्टेंट अवार्ड्स को हम डिस्कस करते हैं।
जो कि एग्जाम के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। ओके, सबसे पहले रिकी केज जो है, इन्होंने कभी ग्रैमी अवार्ड जीता है, थर्ड टाइम ग्रैमी अवार्ड जीता है और याद ये यंगेस्ट पर्सन है इंडिया से जिन्होंने ग्रैमी अवार्ड जीता है, म्यूजिक के लिए मिलता है, अपनी एल्बम डिवाइन टाइड्स के लिए इनको मिला है। और फर्स्ट इंडियन जिन्होंने ग्रैमी अवार्ड जीता था वो थे कौन? Pandit Ravishankar. Okay, next prime minister, former prime minister Manmohan Singh, इनको मिला है life time achievement honour by United Kingdom. उन्होंने इनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया है, है ना, for economic and political contribution के लिए। ज्ञानपीठ अवार्ड 57 ज्ञानपीठ अवार्ड किसको मिला है? दामोदर मौजो को, जो कि गोवन, गोवन है, गोवा से बिलोंग करते हैं, याद रखिएगा। कोंकणी लैंग्वेज से बिलोंग करते हैं, कोंकणी लैंग्वेज के लिए याद रखिएगा, कोंकणी लैंग्वेज से ये हैं, स्क्रिप्ट राइटर हैं। तो दामोदर मौजो को ज्ञानपीठ अवार्ड मिला, जो कि इंडिया का हाईएस्ट लिटरेरी अवार्ड है। ओके, नेक्स्ट है दीननाथ मंगेशकर पुरस्कार 2023। ये अवार्ड इस बार 2023 का याद रखिएगा आशा भोसले को मिला है, ठीक है, तो याद रखिए आशा भोसले जी को मिला है। इंटरनेशनल प्राइज इन स्टैटिस्टिक्स 2023, एक तरीके से इसको नोबेल प्राइज ऑफ स्टैटिस्टिक्स भी कहा जाता है। ये मिला है सी राधाकृष्ण राव को, अभी रिसेंटली इनकी डेथ भी हो गई है, ओके, जिसको आप सी राव, सी आर राव भी कह सकते हैं। प्राइम मिनिस्टर मोदी को इजिप्ट का हाईएस्ट अवार्ड मिला है, इसका नाम है ऑर्डर ऑफ नाइल, ये आपको याद रखना है। और प्राइम मिनिस्टर जब इजिप्ट गए थे, जब उनको ये अवार्ड मिलता है, उस टाइम पर उन्होंने एक बड़ी इंपॉर्टेंट जगह विजिट की थी, हेलियोपोलिस मेमोरियल, जो कि इजिप्ट में लोकेटेड है, जहां पर सोल्जर्स ने लड़ाई की थी, इंडियन सोल्जर्स ने वर्ल्ड वॉर वन के टाइम पर। ओके, तो ये हेलियोपोलिस मेमोरियल पूछ सकते हैं कहाँ है, तो करेक्ट आंसर है इजिप्ट में। ओके, नेक्स्ट है गांधी पीस प्राइज 2021, अभी रिसेंटली दिया गया किसको? गीता प्रेस को, जो कि गोरखपुर में लोकेटेड है। ओके, प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू को, अब हर अवार्ड प्राइम मिनिस्टर को नहीं मिलते हैं, कुछ प्रेसिडेंट को भी मिलते हैं, तो द्रौपदी मुर्मू को सूरीनेम का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड मिला है, इसका नाम याद रखिएगा, हो सकता है आपके अवार्ड का नाम देके पूछ लें। Grand order of chain of yellow star, ये जो है सूरीनेम का अवार्ड है और ये मिला है हमारी प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी को। ओके, प्राइम मिनिस्टर फ्रांस जाते हैं बैस्टिल, बैस्टिल डे परेड के लिए, वहां पर उनको फ्रांस का हाईएस्ट अवार्ड भी दिया जाता है, ये आपको याद रखना है, इसका नाम था grand cross of legion of honour award. तो प्राइम मिनिस्टर को फ्रांस का भी हाईएस्ट अवार्ड मिलता है। रेमन मैग्सेसे अवार्ड 2023, अभी रिसेंटली सिक्सटी फिफ्थ रेमन मैग्सेसे अवार्ड 2023 दिया गया, चार लोग को मिला, बट इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक इंडियन को भी मिला है, डॉक्टर रवि कनन जो है डॉक्टर हैं, उनको ये अवार्ड मिला है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है national film award, sixty ninth national film award हुआ है, बेस्ट फीचर फिल्म बनी है रॉकेटरी, पॉपुलर फिल्म जो बनी है वो आर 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 बनी है। Nargis Dutt best film for national integration Kashmir files बनी है, बेस्ट एक्टर अल्लू अर्जुन पुष्पा मूवी के लिए, बेस्ट एक्ट्रेस आलिया भट्ट गंगूबाई के लिए और कीर्ति सेनन मिमी के लिए। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड्स हैं, ये आपसे पूछ सकते हैं। ओके, नेक्स्ट मिस यूनिवर्स 2023, याद है कि बॉनी गैब्रियल जो है वो बनी है, तो याद रखना इस बार की मिस यूनिवर्स 2023 बॉनी गैब्रियल बनी है। ओके, मोदी जी को मिला है लोकमान्य तिलक नेशनल अवार्ड, तो पूछ सकते हैं लोकमान्य तिलक नेशनल अवार्ड 2023 किसको मिला है, तो करेक्ट आंसर है नरेंद्र मोदी जी को। प्रिट्जकर आर्किटेक्चर प्राइज 2023 ये किसको मिला है? डेविड एलन किपरफील्ड जो है आर्किटेक्चर के लिए अवार्ड मिलता है और सब, और ये अवार्ड मिला है डेविड एलन किपरफील्ड को। ओके, नेक्स्ट है नरेंद्र मोदी को याद है कि पपुआ न्यू गिनिया का भी हाईएस्ट अवार्ड मिला है, प्लस फिजी जो कंट्री है उसका भी हाईएस्ट अवार्ड मिला है। तो दोनों कंट्री का हाईएस्ट अवार्ड जो है वो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी को दिया गया है। ओके, नेक्स्ट है एबल प्राइज जो कि मैथ्स में दिया जाता है, लुइस कैफ्रिल जो यूएसए से बिलोंग करते हैं उनको ये अवार्ड दिया गया है। महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने उद्योग रत्न अवार्ड 2023 जो है वो रतन टाटा जी को दिया गया है। तो बड़ा अच्छा अवार्ड है, रतन टाटा बहुत अच्छी पर्सनैलिटी, उनको ये अवार्ड मिला है। प्राइम मिनिस्टर मोदी को याद रखिए ग्रीस का भी हाईएस्ट अवार्ड मिला है, that is grand cross of order of honour award. ठीक है, ये अवार्ड जो है प्राइम मिनिस्टर को जो ग्रीस की प्रेसिडेंट है उन्होंने दिया है। पहले इंडियन प्राइम मिनिस्टर बने हैं जिनको ग्रीस का ये अवार्ड मिला है। ओके, नेक्स्ट है वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन अवार्ड 2023, ये अवार्ड जो है कंजर्वेशन का था, आलिया मिर जो है जो कश्मीर से बिलोंग करती है उनको ये अवार्ड मिला है। नेक्स्ट है मिस इंडिया 2023, राजस्थान की नंदिनी गुप्ता जो है वो मिस इंडिया 2023 बनी है, उनको ये अवार्ड दिया गया है। प्रियल सेन याद रखिएगा मिस अर्थ इंडिया 2023 बनी है, उनको राजस्थान की ये भी है, तो राजस्थान की सारी लड़कियां आप देख रहे हैं अवार्ड जीत रही हैं, ये भी याद रखना है। ठीक है, अब हम आते हैं Books & Authors के लिए, ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बट देखिए Books & Authors की बात करूँ तो बहुत सारे बुक्स ऑथर्स एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, तो मैंने इसका एक पूरा डिटेल Lecture बना दिया है। ठीक है, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। जैन से लेकर सितंबर तक जितनी भी इंपॉर्टेंट बुक्स हैं गो थ्रू करके चले जाना, उससे बाहर कुछ नहीं आना। उसका लिंक मैं एकदम लाइन से टॉपिक में डाल दिया, एक बार जाकर वो Lecture भी देख लेना। जैसे कि एक बुक मैं आपको बता भी देता हूँ, इंपॉर्टेंट है, that is international Booker prize 2023 मिला है टाइम शेल्टर बुक को। इस बुक को लिखा है बुल्गेरियन के राइटर जॉर्ज गॉस्पिदोव ने। ओके, तो ऐसे बुक पूछ सकते हैं कि गॉस्पिदोव की कौन सी बुक है, तो आंसर है टाइम शेल्टर। ये टाइम शेल्टर किसने लिखा है, ऐसे अगर क्वेश्चन आ सकते हैं। बाकी इतनी भी इंपॉर्टेंट बुक्स हैं उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ क्योंकि मैंने वो Lecture करा रखा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं GI tag. अभी आप देखेंगे पिछले नाइन मंथ्स में बहुत सारे प्रोडक्ट को GI tag दिए गए, that is geographic indication tag. अब आपने देखा होगा मैंने कल ही Lecture बनाया GI tag पर। ठीक है, तो जितने भी GI tag अभी रिसेंटली मिले हैं उसका मैं एक Lecture बना चुका हूं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूं, जाकर वो GI tag देख लेना और आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, क्योंकि कुछ मैं ऑलरेडी करा चुका हूं, उसको बार बार रिपीट कराने की क्या जरूरत है वो जाकर आप देख सकते हो। ओके, नेक्स्ट है इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट स्कीम्स। अब आप कहेंगे सर सेंट्रल स्कीम्स बहुत सारी अभी नई आई हैं, ठीक है, जैसे विश्वकर्मा योजना हमने बहुत सारी सुनी है, तो जितनी भी स्कीम्स है लेटेस्ट ना उसका भी Lecture, जितनी भी अभी तक की स्कीम्स है उनका Lecture भी मैं बना चुका हूँ, उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, जाकर वो स्कीम्स भी आप एक बार सेंट्रल स्कीम्स देख लेना, तो इसलिए आपको दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ओके, अब आते हैं हम डिफेंस की न्यूज़ पे। डिफेंस की न्यूज़ में बात करूं तो देखो सबसे पहले डिफेंस की न्यूज़ में मिलिट्री एक्सरसाइज आप बोलोगे सर बहुत सारी मिलिट्री एक्सरसाइज पिछले नाइन मंथ में हुई है, तो नाइन्थ मंथ की सारी मिलिट्री एक्सरसाइज ना मैं एक सिंगल Lecture में करा चुका हूं, तो जाकर वो Lecture भी देख लो। ठीक है, अब आप कह रहे हो सर सब कुछ नीचे ही लिखा हुआ है क्या? अरे मैंने इतना सब पढ़ा दिया है मेरे भाई नाइन मंथ का, कुछ कुछ चीज़ें मैं ऑलरेडी करा चुका हूँ, तो आपका भी थोड़ा काम होना चाहिए, जाके लिंक में क्लिक करो वो Lecture भी देख लो, वो Lecture भी देख लोगे तो सारी चीज़ें आपकी एक बार में कंप्लीट हो जाएंगी। तो मिलिट्री एक्सरसाइज मैं करा चुका हूँ। ओके, अब अगर डिफेंस न्यूज़ में और कुछ बात करें तो जैसे कि सागर संपर्क, ये आपसे पूछ सकते हैं ये है क्या।
ये एक है D G N double S. What is this? Differential global navigation satellite system. ये डेवलप किया गया, इंडिजीनियसली डेवलप किया है, इंडिया का खुद का है। इससे क्या होगा कि बेटर मैरीटाइम नेविगेशन हो सकता है, safer more efficient movement of vessels हो सकता है। तो ये अभी रिसेंटली लॉन्च किया गया। तो पूछ सकते हैं सागर संपर्क क्या है, तो वो आपको बताना पड़ेगा, ठीक है। ऐसे ही S four hundred Triumph missile system ये पूछ सकते हैं, ये मिसाइल सिस्टम किस कंट्री का है, क्योंकि अभी रशिया यूक्रेन के आप वॉर देख रहे हैं चल रहा है, तो ये जो मिसाइल डिफेंस सिस्टम है ये रशिया का है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इप्सामार, ये पूछ सकते हैं इप्सामार क्या है, India Brazil South Africa maritime, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है। तो पूछ सकते हैं इप्सामार किन कंट्रीज का ग्रुप है, तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ सकते हैं अगर मैं डिफेंस की बात करूं, ठीक है। नेक्स्ट बात करता हूं मैं, अभी रिसेंटली ऑस्कर अवार्ड दिए गए जिनको हम एकेडमी अवार्ड भी कहते हैं। नाइन्टी फिफ्थ एकेडमी अवार्ड्स थे जिसमें कि इंडिया के दो अवार्ड्स जो हैं इस बार ऑस्कर में जीते हैं। एक है बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग जो बना है नाटू नाटू, याद रखिएगा पहला हिंदी फिल्म सॉन्ग है जिसको ऑस्कर अवार्ड मिला है। मूवी आर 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 का था, कंपोज किया था एम एम कीरवानी ने इसको कंपोज किया था। इनको अभी पद्मश्री भी दिया गया एम एम कीरवानी को। लिरिक्स जो थे वो चंद्र बोस के थे। प्लस याद रखिएगा इसी नाटू नाटू मूवी ने, नाटू नाटू जो सॉन्ग है उसने best original song award Golden Globe awards में भी उसने ये अवार्ड जीता है, ठीक है। मतलब उसको दो अवार्ड मिले, ये भी मिला था, गोल्डन ग्लोब अवार्ड भी मिल चुका था, फिर उसको उन्होंने ऑस्कर भी जीत लिया। दूसरा अवार्ड कौन सा था जिसको ऑस्कर मिला है इंडिया की तरफ से, वो है ऑस्कर विनिंग शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री के लिए, जिसका नाम था एलिफेंट विस्पर। अब आप कहेंगे सर ऑस्कर अवार्ड तो इंपॉर्टेंट है, सारे ऑस्कर अवार्ड बताइए, तो मैंने ऑलरेडी ऑस्कर अवार्ड पर एक डिटेल लेक्चर बना रखा है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, वो जाकर आप एक बार लेक्चर देख लेंगे तो वो चीज़ भी आपकी कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं हम Chandrayaan 3 की। Chandrayaan 3 पे तो मैंने बड़ा लेक्चर बनाया था, आपको याद होगा, बहुत सारे व्यूज़ भी गए, उसको लोगों ने देखा भी, उसका डिटेल लेक्चर भी चंद्रयान का आप चाहो तो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आके Chandrayaan 3 का लेक्चर देख सकते हो। बट कुछ बातें मैं चंद्रयान की बात करता हूँ, जैसे जिस दिन चंद्रयान लैंड हुआ मून में ट्वेंटी थर्ड अगस्त को, उसका हमने उस दिन डिक्लेयर किया है नेशनल स्पेस डे। तो याद रखिए पूछ सकते हैं नेशनल स्पेस डे कब सेलिब्रेट करते हैं, ट्वेंटी थर्ड अगस्त को। और जहाँ लैंडिंग पॉइंट है Chandrayaan 3 का, उसका नाम रखा गया शिव शक्ति पॉइंट। Chandrayaan 2 का लैंडिंग पॉइंट जो था ऑफकोर्स वो फेल हो जाता है, बट उस पॉइंट को रखा गया है तिरंगा पॉइंट। तो याद रखना आपको दोनों पॉइंट्स का। और, और डिटेल चाहिए चंद्रयान की ना, तो मेरा लेक्चर देखो। आप कहेंगे सर चंद्रयान के साथ आपने एक और मिशन पढ़ाया बड़ा डिटेल में, आदित्य L1 mission, बिल्कुल सही कह रहे हो, साइंस एंड टेक का इंपॉर्टेंट पार्ट है, उसका पूरा डिटेल लेक्चर मैंने आदित्य L1 पे बनाया है, ठीक है। तो उसके लिए भी अगर आपको याद रखिएगा, आपको इसमें मैंने एमसीक्यू बनाए हुए पूरे आदित्य L1 पर, तो आप जाकर एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा लेक्चर देख लो, वहां पर आपको सारी चीज़ें आदित्य L1 की मिल जाएंगी, ओके। अब हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट फेस्टिवल। अब आप ये भी कहोगे सर 9 मंथ में बहुत सारे फेस्टिवल्स हुए, तो उसका लेक्चर भी मैंने एक डिटेल लेक्चर बनाया हुआ है, जहां पर मैंने जितने भी इंपॉर्टेंट फेयर फेस्टिवल्स होते हैं, ठीक है, Current Affairs पर्सपेक्टिव से, वो मैंने एक लेक्चर में करा दिए हैं। तो थोड़ा मैंने इतना सब पढ़ाया हुआ है, कुछ चीज़ें आप अगर लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्लिक कर लोगे तो पूरा टॉपिक हो जाएगा। क्योंकि यार देखो, अगर आप जा रहे हो एग्जाम देने तो 3-4 घंटे तो Current Affairs पढ़ के ही जाओगे ना एग्जाम से पहले, क्योंकि इससे बाहर तो कुछ आने ही नहीं वाला जो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद important days, this are important, ठीक है। September मंथ अभी कंप्लीट हुआ है तो इंपॉर्टेंट डेज जैसे रहे कौन कौन से, ओजोन डे कब बनाया जाता है पूछा जाएगा आपसे, तो ओजोन डे बनाते हैं हम 16 September को, ठीक है। थीम था मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, इस बार की थीम थी fixing the ozone layer and reducing the climate change. तो इस बार की थीम थी fixing the ozone layer and reducing the climate change, Montreal protocol इस बार की थीम थी, याद रखिएगा। Next important day national engineers day, 15 सितंबर को हम सेलिब्रेट करते हैं। जितने भी इंजीनियर्स इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं बता दूं 15 सितंबर को सेलिब्रेट करते हैं। आपको पता होगा किस लिए सेलिब्रेट करते हैं, बट इस बार की थीम नहीं पता होगी, engineering for a sustainable future. तो याद रखिए engineering for a sustainable future जो है वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एम विश्वेश्वरैया के बर्थडे पे, जो भारत रत्न होल्डर हैं, उनके नाम पर याद रखिए उनके बर्थडे पे हम ये सेलिब्रेट करते हैं। नेक्स्ट है हिंदी दिवस 2023, जो कि हम फोर्टीन सितंबर को सेलिब्रेट करते हैं और इस बार की थीम थी traditional knowledge to artificial intelligence. याद रखिए traditional knowledge to artificial intelligence. Okay, next है टीचर्स डे 2023, जिसमें आप लोगों ने मुझे बहुत सारे विशेष दिए। Thank you for those wishes. मैं आप लोग को थैंक यू नहीं बोल पाया, बट आज मैं थैंक यू बोल रहा हूँ। फिफ्थ सितंबर को सेलिब्रेट किया गया था और बहुत सारे लोगों ने मुझे मैसेजेस किए। Okay, teachers at the heart of education recovery, इस बार की थीम थी teachers at the heart of education recovery. Okay, अब आप कहेंगे सर और भी तो बहुत सारे सितंबर बता दिया, और भी तो बहुत सारे मंथ है जनवरी से अगस्त तक के। तो देखिए जनवरी से अगस्त तक के जितने भी इंपॉर्टेंट डेज और थीम है उसका लेक्चर मैं बना चुका हूँ, ठीक है। जाकर आपको कुछ नहीं करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर लिंक में क्लिक करना है और इस लेक्चर को देख लेना है। तो जितने भी इंपॉर्टेंट डेज है ना वो एक लेक्चर में ही आपके कवर हो जाएंगे, ठीक है। अभी पिछले नाइन मंथ्स की अगर बात करूँ तो बजट भी आया है देश का और Economic Survey भी आया है। तो बजट पे पूरा डिटेल वीडियो, अरे मेरे वीडियो से अच्छा कोई बजट का वीडियो नहीं मिलेगा, मैं चैलेंज के साथ कहता हूँ। एक बार जाकर लिंक में बजट 2023 का वीडियो देख लो, आप खुद कहोगे सर इससे बाहर एक क्वेश्चन नहीं आएगा एग्जाम में, ठीक है, क्योंकि बजट पढ़ना जरूरी होता है। ऐसे Economic Survey पढ़ना जरूरी होता है, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, इससे बाहर एक भी क्वेश्चन आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। अब आपने देखा होगा यहाँ तक मेरी पूरी Current Affairs मैंने आपको एक सिंगल लेक्चर में कराई, नॉन स्टॉप पढ़ाया। आई होप आप यहाँ तक पहुँचे होंगे। अगर यहाँ तक पहुँचे हो तो यार बड़े सीरियस स्टूडेंट हो, आपके लिए कॉन्ग्रेचुलेशन कि आप यहाँ तक पहुँच गए हो, ठीक है। और अगर आपने मेरे लिंक वालों को एक बार रिवीजन करके चले गए, इसका कुछ नहीं देखना, पेपर में बैठ आना और लेक्चर जब पेपर दे के आओगे तो इस वीडियो पे जरूर आके कमेंट कर देना कितने क्वेश्चन एग्जाम में आए, क्योंकि पूरे क्वेश्चन इसी वीडियो से आने वाले हैं। मैं अभी डिक्लेयर कर रहा हूं आपके लिए, ठीक है। तो जिन जिन ने वीडियो देखा है best of luck for them. और अगर आपको ये कंटिन्यूस का मैराथन क्लास का इनिशिएटिव पसंद आया है, अगर आप कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं जो कि एक वॉलंटरली है, नहीं भी करोगे तो चलेगा, कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो ये हमारा क्यू आर कोड है, फ़ोन पे, पेटीएम, गूगल पे नंबर भी मेंशन है। अगर आप डोनेट करना चाहते हैं तो आप डोनेट कर सकते हैं, नहीं भी करोगे कोई दिक्कत नहीं, सैलरी अर्न करोगे, कभी करना चाहो तो आप आकर कर सकते हो, बट आपके क्वेश्चंस आए वो हमारा मेजर एजेंडा है, ठीक है। यहाँ तक लेक्चर देख लिया, पूरी Current Affairs कर ली, और कुछ पढ़ना है, डाउट होगा आपके दिमाग में, कुछ नहीं पढ़ना है, ये लेक्चर देख लिया, जितने लिंक के वीडियो देखे वो देख लिया, उसके बाद अब आपको नोट्स की जरूरत पड़ेगी क्योंकि सब्जेक्ट्स भी इंपॉर्टेंट है। कौन से सब्जेक्ट्स? पॉलिटी इंपॉर्टेंट है क्योंकि बिना General Studies के एग्जाम कैसे क्रैक होगा, मिडाइवल हिस्ट्री इंपॉर्टेंट है, ठीक है, स्टैटिक की जीके इंपॉर्टेंट है, और ये सब की बुक्स तो पढ़ना बहुत डिफिकल्ट है। बट अगर आपको मैं Handwritten Notes प्रोवाइड कर दूं तो ये मिल जाए तो एग्जाम क्रैक करना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। चाहे वो वर्ल्ड फिजिकल ज्योग्राफी की बुकलेट हो, ठीक है, वो आपकी कंप्यूटर की बुकलेट हो, सारे नोट्स जो हैं वो हम आपको प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। फिर आगे मैं बताऊं आपको एंशिएंट हिस्ट्री की बुकलेट हो, ठीक है, मॉडर्न हिस्ट्री की बुकलेट हो, नेक्स्ट इंडियन Geography की बुकलेट हो, ये सारे नोट्स जो हैं वो आपको एक बार में आप ऑर्डर कर सकते हैं, ठीक है। इकोनॉमिक्स की बुकलेट हो, ठीक है, कुछ बुकलेट्स गिर भी गई, इतनी सारी बुकलेट्स हैं, ठीक है, केमिस्ट्री की है, फिजिक्स की है, बायो है, एनवायरनमेंट है, अरे ऐसी कोई बुकलेट नहीं है जो मेरे पास ना हो, ठीक है। अगर आप इन नोट्स को ऑर्डर करना चाहते हैं, इवन आप देख सकते हैं Current Affairs की है, आर्ट एंड कल्चर की, सारी बुकलेट्स अवेलेबल हैं, ठीक है। तो सारी बुकलेट्स अवेलेबल हैं। अगर आपको ऑर्डर करना है तो कैसे करेंगे, यहाँ मेरा दिया हुआ है आपको व्हाट्सएप नंबर, कॉन्टैक्ट करो, मैं आपको कुरियर करवा दूंगा। कुरियर नहीं करवा सकते हो, टाइम कम बचा है, सॉफ्ट कॉपी ऑर्डर कर सकते हो। सर कैसे ऑर्डर करें, व्हाट्सएप करोगे मैं डिटेल्स बता दूंगा। अगर आप डायरेक्टली एप्लीकेशन से बाय करना चाहते हैं तो मेरा एप्लीकेशन का नाम है देवाशीष क्लासेस, ठीक है, स्पेलिंग देख लेना ऊपर लिखी हुई है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां से जाकर आप मेरे एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हो। वहां पर अगर बाय करोगे तो आपको क्लासेस भी मिल जाएंगी। तो क्लासेस सारे सब्जेक्ट्स की, मेरे Current Affairs, अरे भाई इतना कॉन्फिडेंस आएगा ना एग्जाम के टाइम पर कि एग्जाम में गलत या तो नहीं आते हुए क्वेश्चन भी आप कॉन्फिडेंस के थ्रू बना सकते हो, क्योंकि आपने पढ़ी होंगी कहीं ना कहीं चीज़ें। इसीलिए कहता हूँ फुल तैयारी करके एग्जाम देने जाओगे ना, फील अच्छा होगा। वो फीलिंग भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बिना पढ़े एग्जाम देने का ही मन नहीं करता। तो यहाँ पर मैं आपको क्लासेस, नोट्स सब कुछ प्रोवाइड कर रहा हूँ। और आपने मेरी क्लासेस की डेमो अगर बोलोगे तो यार इससे अच्छे डेमो क्या होंगे, मैं हर दिन Lecture लेके आता हूँ, वहाँ से आपको डेमो समझ में आ रहे होंगे। सारी क्लासेस मेरी हैं, जाकर तुरंत बाय कर सकते हो एप्लीकेशन से, ठीक है। अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, प्री, मेंस, आंसर राइटिंग, सबकी दिक्कत है आपको, यार एप्लीकेशन विजिट करो, वहाँ पर आपको मेरी सारी क्लासेस जो हैं वो ईजिली अवेलेबल हो जाएंगी। ओके, यहाँ पर हमारा Lecture कंप्लीट होता है। आई होप आपको Lecture समझ में आया होगा। कोई डाउट क्वेरीज हो वो भी आप बताएंगे। नॉन स्टॉप Lecture था इसलिए मैं पानी भी पी रहा था, थोड़ा थक जाते हैं क्योंकि marathon क्लास है, मैं नॉन स्टॉप पढ़ाता हूँ। टाइम वेस्ट आपको ही पता है हम बिल्कुल भी नहीं करते हैं, ओके, क्योंकि टाइम इज़ मनी, आपका भी टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको भी अदर काम भी करने होते हैं। तो आई होप ये Lecture देख के जाना, नोट्स ऑर्डर करना, उसके बाद आराम से जाना और आपका एग्जाम क्रैक हो रहा है। बिलीव इन योरसेल्फ। बहुत सारे लेक्चर्स लोगों के एग्जाम अब क्रैक हो रहे हैं, रिजल्ट्स आ रहे हैं, मैं वेट कर रहा हूँ। बहुत सारे स्टेट पीसीएस के लोगों ने अभी मेंस दिए हुए हैं, इंटरव्यूज दिए हुए हैं, उनके भी रिजल्ट्स आने वाले हैं, यूपीएससी का भी रिजल्ट आने वाला है। तो आई होप बहुत सारे स्टूडेंट सेलेक्ट हों, और अगर आप सेलेक्ट हो तो हमको ज़रूर मैसेज करें। बहुत सारे मैसेज आते हैं, मैं कभी-कभी शेयर भी करता हूँ अदर स्टूडेंट्स के साथ। ओके, कोई डाउट क्वेरी वो बताइए प्लीज़। अगर यहाँ तक आए हो, अब मैं लास्ट में बोल रहा हूँ, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, इसमें ऐसे ही लेक्चर्स आपको मिलते रहें और आपका टाइम जो है वो सेव होता रहे। ओके, सो आई होप आपने वीडियो को अभी तक सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा, और नहीं किया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाना। इतनी मेहनत से बनाया, आई होप आप इसको लाइक जितना करोगे उतनी हमारी मेहनत जो है वो काम आएगी। सो थैंक यू एवरीवन, जय हिंद, जय भारत।